टीवी सेटअप समरी करना है, नेक्स्ट करना है। यहाँ पे टोटल चैनल आपको देखने को इसमें मिलेगा। सैमसंग का पर्सनल है तो उससे आप पूरा टीवी को एक्सेस कर सकते हो। हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको सैमसंग के Full HD टीवी जो कि 43 इंचेस का है इसका पूरा रिव्यू देने जा रहा हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये Full HD टीवी है और ये 108 सेंटीमीटर मतलब 43 इंचेस का है। HDMI सपोर्टेबल है इसमें और ये 2 स्टार रेटिंग में आ जाता है। और यहाँ पे इसका आप मॉडल देख सकते हैं, ये 2024 का मॉडल है। आप चाहे तो ऑनलाइन भी इस मॉडल को सर्च करके इसे इसका स्पेसिफिकेशन जान सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा टीवी इंस्टॉल्ड हो गया है वॉल में। और अब मैं इसका एक एक सेटअप आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं हम लोग बात कर लेते हैं इसके रिमोट का। तो आप रिमोट देख सकते हैं, काफ़ी कॉम्पैक्ट रिमोट दिया हुआ है। दो छोटा पेंसिल बैटरी इसमें लग जाता है, ठीक है। और इसका एक एक फंक्शन के बारे में बात करेंगे इसके रिमोट का। तो सबसे पहले टीवी पे चलते हैं। तो ये new arrival full HD TV है, आप देख सकते हैं। अल्ट्रा पिक्सल प्लस HDR इसमें आपको देखने को मिलता है, जो कि पिक्चर क्वालिटी को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करके दिखाता है। पर्सनल कंप्यूटर भी बना सकते हैं आप इस टीवी को, ठीक है। मॉनिटर बना के यूज़ कर सकते हैं इसे। और इसमें आपको कंटेंट गाइड मिल जाता है, इसमें आपको फ्री चैनल मिलता है बहुत सारा देखने के लिए, ठीक है। और इसमें आपको म्यूज़िक सिस्टम भी आप इस टीवी को बना के यूज़ कर सकते हैं, ओनली ऑडियो। यहाँ पे देख सकते हैं इसका सेटअप हम लोग पहले कर लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। लेंगे हम लोग इंग्लिश में कर लिए हैं, ठीक है। और इसके आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है और यहाँ पे आपको कंट्री सेट कर लेना है, जिस भी कंट्री से आप हैं तो, तो कंट्री सेलेक्ट कर लेना है आपको यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद आपको आ, नेक्स्ट आगे बढ़ना है। यहाँ पे अगर HDMI वगैरह लगाएं तो ठीक है, नहीं तो आपको नेक्स्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपल सा ओके प्रेस करना है, ठीक है। यहाँ पे ओके आपको प्रेस करना है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे नेट कनेक्ट करने के लिए कह रहा है, ठीक है। जो भी आपका हॉटस्पॉट या राउटर लगाए हैं तो उसका आप यहाँ पे आईडी पासवर्ड डाल के कनेक्ट कर लें, ठीक है। तो सबसे पहले नेटवर्क को कनेक्ट कर लेते हैं। ये देख लीजिए हमारा वायरलेस कनेक्शन कंप्लीटेड हो गया है। और उसके बाद यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आई एग्री टू ऑल करके और ओके दबा देना है यहाँ पे, ठीक है। तो हमारा टर्म्स एंड कंडीशन कंप्लीट हो गया है। उसके बाद यहाँ पे साइन इन करने के लिए वो कह रहा है योर सैमसंग अकाउंट अगर है तो आप साइन इन कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे I don't receive a broadcast signal, तो आपको यहाँ पे इसमें जाके करना है, ठीक है।
यहाँ पे जाके करने के बाद यहाँ पे टीवी सेटअप समरी करना है, नेक्स्ट करना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिए और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको स्किप कर लेना है, यहाँ पे स्किप कर लेना है। और स्किप करने के बाद यहाँ पे आपको your TV is ready to use complete हो गया है, इसे डन करना है। और यहाँ पे हमारा पूरा सेटअप कंप्लीट हो गया है और इस तरीके से होम पेज खुल के आ गया है। और जो हमारा फ्री चैनल वगैरह है वो डायरेक्ट चैनल यहाँ पे आ गया है, ये देख लीजिए यहाँ पे डायरेक्ट चैनल दिख रहा है, डायरेक्ट मूवी दिख रहा है मुझे, ठीक है। यहाँ पे चैनल नंबर भी दिख रहा है, एक हज़ार चैनल नंबर पे ये मूवी चल रहा है। और यहाँ पे आप देख, आप होम वाला बटन को प्रेस करेंगे आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा ऊपर, यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे आपको हॉट स्टार, नेटफ्लिक्स वगैरह सारा देखने को मिलेगा, गैलरी वगैरह। ऊपर आपको गाइड वगैरह, चैनल वगैरह, जो भी शॉर्टकट चैनल है आप डायरेक्ट ऊपर वहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। और सबसे पहला जो गाइड का ऑप्शन है, गाइड में जाने के बाद आपको सारा चैनल का यहाँ पे शॉर्टकट आ जाएगा, ठीक है। जो भी चैनल सारा कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया हुआ है देख सकते हैं। न्यूज़ का टोटल चैनल आपको देखने को इसमें मिलेगा, ये देख सकते हैं। ये सारा फ्री है, इसके लिए कोई भी फ्री डिश या फिर कोई भी सेटअप बॉक्स कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, यहाँ पे देख सकते हैं। दूसरा यहाँ पे आपको यहाँ पे सारा एप्लीकेशन मिल जाता है, नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार, यहाँ पे देख सकते हैं, एप्पल टीवी देखने को मिलेगा, यूट्यूब मिलेगा, ठीक है। और सोनी लिव है, गैलरी है, इंटरनेट अगर ब्राउजिंग करना है तो इंटरनेट का भी ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इतना सारा एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल्ड है। इसके अलावा आपको जो अलग से इंस्टॉल करना है वो भी आप इसमें कर सकते हो, ठीक है। ऐप्स में जा कर के यहाँ पे देख सकते हैं ऐप्स है, ऐप्स लोडिंग, और इसमें जा कर के आप जो भी एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं उसके अलावा आप वो भी डाउनलोड कर सकते हैं इसमें, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं सारा ऐप को कैटेगरी वाइज बांट दिया है। जो भी एप्लीकेशन आपको इसके अलावा डाउनलोड करना है, देखिए जैसे जियो सिनेमा नहीं था तो जियो सिनेमा मुझे डाउनलोड करना है तो जियो सिनेमा भी आप डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन आपको इसमें इस टीवी में देखने को मिलता है। और प्राइस भी बहुत बढ़िया है इस दोस्तों इस टीवी का, मैं आगे बताऊंगा इसका प्राइस, ठीक है। और एक अच्छे प्राइस में बहुत अच्छा टीवी है। यहाँ पे सर्च में जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पे आप जो भी एप्लीकेशन वगैरह सर्च करना चाहते हैं जो इसमें रहेगा वो आ जाएगा, जो नहीं रहेगा वो आपको डाउनलोड करने को कहेगा, ठीक है। सर्च वाले ऑप्शन में सोर्स में आप जाते हैं तो सोर्स में आप जैसे टीवी का इनपुट वगैरह चेंज करना है, कनेक्शन गाइड यहाँ पे HDMI वगैरह चेंज करना है, जैसे आप देख सकते हैं ऑडियो डिवाइस है ना, HDMI, video device, smartphone connect करना है, ठीक है। तो उसके लिए नीचे दिया हुआ स्मार्टफोन कनेक्ट करने के लिए स्मार्ट थिंग्स करके एक एप्लीकेशन आता है, सैमसंग का पर्सनल है, तो उससे आप पूरा टीवी को एक्सेस कर सकते हो। पीसी जैसे मॉनिटर बनाना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। इनपुट डिवाइस को चेंज करना चाहते हो HDMI वगैरह, गेम कंट्रोल करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। एक्सटर्नल डिवाइस यहाँ पे देख सकते हैं, USB अगर आप लगाते हैं, पेन ड्राइव अगर लगाते हैं तो उसके लिए भी ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक। हार्ड डिस्क वगैरह भी ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें एडिशनल ऐड कर सकते हो इसके अलावा, ठीक है। तो ये एक्सटर्नल स्टोरेज का दोनों दिया हुआ है, USB और हार्ड डिस्क दोनों कनेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद हम लोग चलते हैं इसके सेटिंग में। तो सेटिंग में हम लोग देख लेते हैं क्या क्या हमें देखने को मिलता है। सेटिंग में आप यहाँ पे सबसे पहला देख सकते हैं पिक्चर मोड का ऑप्शन दिया हुआ है, आप जैसा पिक्चर मोड करना चाहते हैं। साउंड में जाते हैं तो साउंड को भी आप TV speaker, home theatre speaker जो भी है वो चेंज कर सकते हैं। ब्रॉडकास्टिंग का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है, टीवी ट्यूनिंग वगैरह करने के लिए। जनरल सेटिंग नॉर्मली रिसेट वगैरह मारना है या फिर जो भी सेटिंग में अगर कुछ चेंजिंग करना है तो वो आप यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग जैसे यहाँ पे देख सकते हैं और मिल जाता है आपको देखने को, ठीक है। उसके बाद नीचे सिस्टम मैनेजर मिल जाता है, इसमें आपको डिवाइस का लैंग्वेज वगैरह या फिर पिन वगैरह चेंज करना चाहते हैं वो सारा आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे गेम मोड वगैरह, HDMI ब्लैक लेवल वगैरह, ये सारा अंदर की चीज़ें हैं, थोड़ा थोड़ा मैं ऊपर ऊपर बता देता हूँ, ठीक है। लेकिन इसमें आपको ज़्यादा छेड़छाड़ करने का ज़रूरत नहीं है। और अगर टीवी में कभी वैसा कुछ हो जाए, नहीं समझ में आए, तो यहाँ पे देख सकते हैं रिसेट का ऑप्शन है। रिसेट में जा कर के आप पूरे टीवी को रिसेट कर सकते हो, आपका जो भी प्रॉब्लम रहेगा वो ठीक हो जाएगा वो जनरल में जाने के बाद, ठीक है। सपोर्ट में जैसे जाते हैं तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आ, अगर आता है तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। इसे ऑटो अपडेट में कर दिए हैं तो ये ऑटोमेटिक अपडेट होता रहेगा जब भी अपडेट आएगा। डिवाइस केयर में आपको नॉर्मली सर डिवाइस के बारे में आपको जो भी क्लीन अप वगैरह करने के लिए वो वो चीज़ दिया हुआ रहता है, ठीक है। अबाउट दिस टीवी के बारे में अगर जाते हैं तो इसका मॉडल वगैरह, सीरियल वगैरह, टोटल चीज़ आपको इस टीवी का देखने को मिल जाता है, ठीक है। यूनिक आईडी वगैरह टोटल चीज़ इसमें अबाउट टीवी में देखने को मिलता है, ठीक है। फ़ोन, टोटल फ़ोन वाला ही फंक्शन है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशन में जाते हैं तो यहाँ पे भी आपको प्राइवेसी सेटिंग वगैरह के लिए यहाँ पे देखने को मिलता है।
तो यहाँ पे टोटल सेटिंग के बारे में हम लोग बात कर लिए हैं। अब हम लोग चलते हैं इसके रिमोट का। तो पहला यहाँ पे देख सकते हैं, पहला बटन ऑन ऑफ का है, दूसरा सोर्स चेंज करने के लिए HDMI वगैरह को, ठीक है। ये आपको चैनल अगर देखते हैं तो चैनल के नंबर को चेंज करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं टाइमर वगैरह सेट करते हैं तो उसके लिए अलग से ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे आपको प्री चैनल का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे जो भी चैनल वगैरह देख रहे हैं तो उसको आप मिनिमाइज़ कर सकते हैं। ये वॉल्यूम क्या है, ये चैनल को अप डाउन करने के लिए, म्यूट करने के लिए, चैनल लिस्ट खोलने के लिए। यहाँ पे शॉर्टकट नेटफ्लिक्स वगैरह के लिए यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ये होम वाला बटन से होम वाला होम पेज खुल जाएगा। यहाँ पे प्राइम वीडियो का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सैमसंग टीवी प्लस का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे गाइड का ऑप्शन मिल जाता है, जो भी चैनल वगैरह है उसका गाइड करने के लिए। ये लेफ़्ट राइट और बीच वाला ओके का बटन दिया हुआ और इनपुट का भी। ये रिटर्न बैक और ये एग्जिट का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। ये जब ऑप्शन में आएगा तो ये ब्लू रेड वाला को चूज़ करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप ये इन्फॉर्मेशन वगैरह देखने के लिए है। टीवी में अगर नोटिफिकेशन वगैरह कुछ आता है उसके लिए आपको यहाँ पे, और सेटिंग्स नीचे दिया हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं टीवी पूरा स्लिम है, पूरा स्लिम टीवी है, एकदम पतला टीवी है। और अब मैं इसका पिक्चर क्वालिटी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला वीडियो प्ले करते हैं और ये देख सकते हैं दोस्तों इसका पिक्चर क्वालिटी काफ़ी शानदार पिक्चर क्वालिटी है इस टीवी का, सैमसंग का, ठीक है। और ये बहुत ज़बरदस्त मॉडल है सैमसंग का। और रही बात दोस्तों इसकी प्राइस की, तो प्राइस मैं आपको बता देता हूँ, ये आपको मात्र 28 से उनतीस हज़ार तक के रेंज में आ जाएगा, 43 इंच का। और ये सारा फंक्शन है इस टीवी में, टोटल ऑल टू ऑल। ये देख सकते हैं इसका पिक्चर क्वालिटी से लेकर के साउंड मैं आपको सुना नहीं पा, पा रहा हूँ, बट साउंड क्वालिटी बहुत बढ़िया है इसका। और ये देख सकते हैं साइड व्यू एंगल, साइड से भी मैं देख रहा हूँ, ये देख सकते हैं जैसा सामने से दिखता है वैसा इसका साइड से भी दिखता है। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट।